आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें, आज हम एक स्टॉक के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है BIBCL। लोग बाग कंफ्यूज हो रहे हैं इसको Bharat Biotech से, और अब उन्होंने खरीदा हुआ है तो अब वो बेच नहीं पा रहे हैं। Why can't I sell now B I B L, B I B C L? ये हम टॉपिक आज कवर करेंगे और Bharat Biotech versus BIBCL के बारे में आपको बताने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इसका प्राइस जो है आज अभी फिर से ये लोअर सर्किट पर लगा हुआ है, छत्तीस रुपए चालीस पैसे पर चल रहा है। इसका लोअर सर्किट दो परसेंट का है, जैसा कि इसकी कंटिन्यूअसली सर्किट चल रहा है, तो इस वजह से प्राइस सर्किट चेंज हो जाते हैं यहाँ पर एनएससी और बीएसई पर। ये सिर्फ बीएसई में स्टॉक लिस्टेड है और एनएससी में आप इसको ट्रेड नहीं कर सकते क्योंकि वहां पर वो लिस्टेड नहीं है। Bharat Biotech इंडिया में लिस्टेड नहीं है। ये कॉमन कंफ्यूजन है लोगों को, Bharat Biotech से कैसे ट्रेड करें, आप नहीं कर सकते हैं, वहां पर वो लिस्टेड नहीं है। अब देखिए, अगर इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें आप BIBCL, this is purely news confusion driven stock. जब आप हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन देखेंगे इसकी, तो जब लिस्टिंग हुई थी ये करीब करीब पिछहत्तर रुपए तक गया था इसका हाई, और वहां से फिर ये काफी टाइम तक रहा बारह रुपए दस रुपए के आसपास, फिर थोड़ा स्पर्ट आया, फिर गया दस रुपए के आसपास, फिर थोड़ा स्पर्ट आया, फिर ये नीचे गया और फिर से ये दस रुपए के आसपास पहुंच गया था, पांच रुपए के आसपास इनफैक्ट पहुंच गया था। अब एकदम Bharat Biotech की वजह से इसका नाम भारत इंक्लूडेड है इसमें, भारत इम्यूनोलॉजिकल सिस्टम और केमिकल प्लस आपका मेडिकल सेक्शन में है, तो ये अपर सर्किट में चल रहा था। हमारे चैनल पर हमने इसको रिकमेंड किया था initially with a specific target, और जो टारगेट अचीव हो गया था, हमने कई बार इसका वीडियो बनाया कि अब ये टाइम है आपको निकल जाने का इससे। दोस्तों, हम लोग टेलीग्राम चैनल पर आ चुके हैं, आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। ये फीडबैक था हमारे एसोसिएट्स का। तो हमने जैसा बताया कि हमें पता था हमें कितने पे एग्जिट करना है और हमने अड़तीस पर अपना एग्जिट ले लिया था। 50% क्वांटिटी हमने पहले ही एग्जिट कर ली थी, जो हमारा पहला टारगेट था करीब चौबीस रुपए के आसपास का, और दूसरा टारगेट हमने अड़तीस का था, वहां पे हमने अपनी पूरी क्वांटिटी एग्जिट कर दी जब ये ऊपर चल रहा था। तो आपको ध्यान रखना है, जब भी आप इस तरह के स्टॉक में न्यूज बेस्ड ड्रिवन स्टॉक में करते हैं तो आपका अपना एक सेट टारगेट होना चाहिए और इंटरवल, रेगुलर इंटरवल पर आपको अपने प्रॉफिट बुक करने चाहिए। हमने चौबीस से लेकर अड़तीस तक प्रॉफिट बुक कर लिया था, हमें कोई गम नहीं था कि पैंतालीस तक भी चला जाएगा, पचास तक चला जाएगा, कोई बात नहीं, हमारा टारगेट अचीव हुआ, हम अपने घर पे, हमारा पैसा हमारे पास, हमारा प्रॉफिट हमारे पास। That's how we should work in stock market. अब Bharat Biotech की बात करें तो इसकी जो वैक्सीन है कोवैक्सीन, वो शायद ईयर एंड तक आ जानी चाहिए, जो कि बहुत अच्छी खबर है स्टॉक मार्केट के लिए भी, ह्यूमैनिटी के लिए भी बहुत अच्छी खबर है आगे आने वाले समय के लिए। और अगर BIBCL की बात करें तो ये गवर्नमेंट ओन्ड सेगमेंट है जिसका प्राइमरीली एक्टिविटी रहती है जो इनिशियल बेबीज को ड्रग्स मिलती है, इंक्लूडिंग पोलियो वैक्सीनेशंस। तो ये, ये उस तरह की दवाइयाँ बनाती हैं, इसका कोई कोवैक्सीन से कोई मतलब नहीं है दोस्तों, आपको ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। अब अगर कुछ चार्ट देखें इसके तो आपको पता लगेगा कि जो ये चल रहा है अब ट्रेंड बहुत हाई स्केल का, वेरी हाई स्लोप का अप ट्रेंड है जो सस्टेन नहीं करता है जनरली मार्केट में। उसका रिजल्ट आपने देखा है पिछले जो हमने बड़ा चार्ट बनाया है, तो देखिए यहाँ से चढ़ना शुरू हुआ और यहाँ तक गया और फिर नीचे गिर गया। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखने वाली बात है कि इतना सब कुछ नहीं चलता है। दोस्तों हम निफ्टी और बैंक निफ्टी में एक्टिवली इंट्राडे ट्रेड करते हैं। अगर आप हमारी सर्विस लेना चाहते हैं तो please contact us on the mail we will mention. आज की हमने पोजीशन अपनी बता दी है अपने क्लाइंट्स को, तो आपको अगर हमारी सर्विस चाहिए तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके लिए eight thousand rupees per month charges है और drop a mail to Bhavna Dhir number seven at the rate Gmail dot com. दोस्तों वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगेगी तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। ये बहुत ही स्मॉल कैप कंपनी है भाई लोगों, जब आप किसी भी कंपनी में स्टेट इन्वेस्ट करते हैं तो उसका फंडामेंटल जरूर देख लीजिए। ये करीब 160 करोड़ की कंपनी है और इसमें अब लोअर सर्किट चलेगा तो कंटिन्यूअसली लोअर सर्किट चलेगा। कभी इसने डिविडेंड नहीं दिया है, प्रॉफिटेबल नहीं है, तो इस वजह से ऐसी कंपनी में लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट के लिए आप मत सोचिए। अगर आप न्यूज़ बेस्ड स्टॉक ट्रेड कर रहे हैं तो अपना एंट्री प्लान कीजिए, एग्जिट प्लान कीजिए और एग्जिट आते के साथ ही आप कुछ मत देखिए, जैसे गधे के सर से सींग गायब हो जाते हैं, आप उस स्टॉक से बाहर निकल जाइए, वरना आप बहुत पछताएंगे, वो स्टॉक आप बेच नहीं पाएंगे। अब अगर इसकी प्रॉफिटेबिलिटी देखी जाए तो कोई प्रॉफिटेबल नहीं है, कोई भी क्वार्टर इसका प्रॉफिटेबल नहीं था पिछले चार क्वार्टर्स में, तो ये बहुत ही नॉर्मल कंपनी काम तरह से काम कर रही है। इतना स्पर्ट होना इसमें कोई जस्टिफाइड नहीं है इसका स्टॉक का। अगर होल्डिंग देखें तो इसमें पब्लिक रिटेल पब्लिक की होल्डिंग बहुत ज़्यादा है, 40% के आसपास रिटेल पब्लिक की होल्डिंग है। एफआईआई की कोई होल्डिंग नहीं है दोस्तों इसमें, प्रमोटर की 60% के पास होल्डिंग है। तो ऐसा स्टॉक इतना लंबा जंप करना कोई जस्टिफाइड नहीं है हमारे हिसाब से। आपको जब भी स्टॉक मार्केट में आते हैं थोड़ा सीखना चाहिए, थोड़ा काम करना चाहिए और उसके हिसाब से फिर आप काम कीजिए। अगर कुछ स्टडीज देखी जाए यहाँ पर तो आपको बताएंगे जो एलिगेटर इंडिकेटर होता है उसके बेसिस पर आप ट्रेड कर सकते हैं। अब देखिए इसने रेड लाइन को क्रॉस कर दिया था यहाँ पर, ये आपके रेड अलर्ट होना चाहिए, even though news based stock है, पर ये अगर आप टेक्निकल भी फॉलो करते हैं तो इसके बाद आप इसमें नहीं रह सकते। 38 का एक क्लियर लेवल था जहां से आपको एग्जिट हो जाना था। किसी भी दिन आपको एग्जिट कैसे करना है वो हम बताएंगे, कैसे इसकी ऑर्डर प्लेस करते हैं, क्योंकि कॉमन क्वेश्चन ये भी आ रहा है कि सर हम इसमें एग्जिट नहीं कर पा रहे हैं अभी यहाँ पर, क्योंकि आपका हर टाइम लोअर सर्किट लगा रहता है तो ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हो पाते हैं। तो हम आपको समझाएंगे कैसे करना है। तो अगर सुपर ट्रेंड की बात की जाए तो सुपर ट्रेंड का देखिए, सुपर ट्रेंड ने क्लियरली जैसे ही यहाँ से 41 के आसपास गिरा था तो उसने बोल दिया था अब सेल कर दीजिए, यहाँ से सेल सिग्नल इसका हो गया है। बहुत ही डायरेक्शनल मूव है इसका। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आपको अगर 15 मिनट का टाइम है तो आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा, seven mistakes to avoid in market Hindi and English. इसको एटलीस्ट आप एक बार देखेंगे तो हमारी मेहनत सफल हो जाएगी कि आपको आ, हमारे एक्सपीरियंस से कुछ मिस्टेक अवॉइड करने के लिए मिल गया है। अगर आपका लर्निंग ऑब्जेक्टिव है तो इसको जरूर देखिएगा।
अब अगर हम कुछ और स्टडीज इसमें डालें तो हम आरएसआई की बात करेंगे, क्योंकि आरएसआई भी एक कॉमन इंडिकेटर होता है जो आपको बता सकता है कि कहाँ स्टॉक ओवरबोट जोन में चल रहा है और कहाँ ओवरसोल्ड जोन में चल रहा है। आरएसआई का वैल्यू क्या होता है, 80 के आसपास अगर ज़्यादा दिन चलता है तो वो एक स्टेबल जोन नहीं माना जाता है। तो देखिए ये यहाँ से कंटिन्यूअसली 15 दिन तक 80 के ऊपर चलता रहा, ऑलमोस्ट एक महीने से ज़्यादा 80 के ऊपर चलता रहा है। तो वो एक, एक कंफर्टेबल पोजीशन नहीं है। स्टॉक के जो पैरामीटर होते हैं वो आपको देखने होते हैं, समझने होते हैं। अब जब ये लोअर सर्किट चलेगा तो फिर हो सकता है 20 के नीचे रहे कुछ टाइम के लिए। तो ऐसे स्टॉक को या तो आप अवॉइड कीजिए या फिर आप अपना प्रॉफिट जल्दी जल्दी रेगुलर इंटरवल बुक करते रहिए। देखिए हमने 24 से शुरू किया था अपना प्रॉफिट बुक करना, यहाँ से 24 के किया, फिर हमने 30 पे किया, फिर हमने 32 पे किया और हमारा लास्ट प्रॉफिट जो है वो 38 पे हमने निकाल दिया है। हमने इस स्टॉक को जब से हमने अपना चैनल शुरू किया तब से ट्रैक कर रहे हैं और तब से हमने इसको रिकमेंड भी किया था और हमने बताया भी था हमने 55% प्रॉफिट पे हाफ प्रॉफिट बुक कर लिया है और कंटिन्यूसली हम इसको सलाह कर रहे हैं कि आप इसमें से जल्दी निकल जाइए। 38 तक जैसे ही पहुंचा था हमने तभी वीडियो डाला था कि प्लीज़ आप इसमें से एग्जिट हो जाइए ताकि ये आपको प्रॉफिटेबल रहे आगे आने वाले टाइम के लिए। तो अगर हम अब इसको देखें यहाँ पर डेली चार्ट के बेसिस पर भी अगर आप देखेंगे इसको, तो आप उसको अब एक क्वेश्चन आता है, सर हम इसको ट्रेड कैसे करें, हम इसको अब निकलें कैसे, हम इसमें फंस गए हैं, हमने 41, 42 पे खरीदा हुआ है। तो देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, 9 बजे अर्ली मॉर्निंग नाइन ओ क्लॉक एग्जैक्टली आपको अपना ऑर्डर प्लेस करना है लोअर लिमिट पे। जो भी लोअर लिमिट होगी उस दिन की उस पे आप अपना ऑर्डर प्लेस कीजिए। अगर वो एग्जिट हो जाता है वहां पर तो अच्छी बात है। आज भी अगर देखेंगे तो करीब करीब यहाँ पर वन थाउजेंड सॉरी थर्टीन थाउजेंड के शेयर आसपास ट्रेड हुए हैं। तो आपको अगर लकी है तो आपको एग्जिट हो जाएंगे इसमें। Please consult your financial adviser before investing and trading. और जैसा हमने बताया, आप अगर न्यूज़ बेस्ड स्टॉक में एंट्री कर रहे हैं तो आपका एग्जिट प्लान पहले तैयार होना चाहिए और उस एग्जिट प्लान को एग्जीक्यूट करना है, वो stay with the plan. Video की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। हमारा टारगेट था, हमारा टारगेट चौबीस रुपए का था जो हमारा अचीव हो गया था और हमने अड़तीस तक इसको सारा पोजीशन अपनी स्क्वायर ऑफ कर दी थी। आप इस पोजीशन स्टॉक में मत बनिए दोस्तों, लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक अभी इतना अच्छा काम नहीं करता है, इसकी कोई कंपनी की प्रोफाइल नहीं है अच्छी आगे रिकमेंड करने के लिए। जय हिंद, जय भारत।